तो यार आप डैडी कॉलिंग एस्कोल्ड एफ एफ और एक्शन वर्ल्ड जैसे यूट्यूबर्स को तो जानते होंगे जिनका लेवल ना बहुत ही ज़्यादा है। एंड रिसेंटली अभी एस्कोल्ड एफ एफ का लेवल तो 97 हो गया है। तो क्या आपने कभी सोचा है कि वो लोग का लेवल इतना ज़्यादा कैसे है और वो अपने लेवल को इतना जल्दी कैसे इंक्रीज कर पाते हैं? तो देखो अगर आप भी अपने लेवल को बहुत जल्दी बढ़ाना चाहते हो ना तो ये वीडियो ना आपके लिए काफ़ी ज़्यादा स्पेशल होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि कैसे आप बहुत तेजी से अपने लेवल को बढ़ा सकते हो। एंड अगर आप मेरे बताए हुए ट्रिक्स को फॉलो करते हो ना तो आपका लेवल ना पाँच गुना ज़्यादा तेजी से बढ़ सकता है। तो यहाँ पर ना आप बहुत जल्दी अपने लेवल को बढ़ा सकते हो। तो देखो यार लेवल बढ़ाने के ना बहुत ज़्यादा फायदे भी हैं। तो देखो अगर आपका लेवल सेवेंटी के आसपास होता है ना एंड अगर आप रैंडम प्लेयर्स के ग्रुप में जाते हो ना तो आपको बहुत ज़्यादा रेस्पेक्ट करते हैं। और अगर आपका लेवल ज़्यादा होता है ना तो लोग आपको एक एक्सपीरियंस प्लेयर के जैसा मानते हैं। एंड आप बड़े बड़े यूट्यूबर्स की गिल्ड में भी आसानी से जा सकते हो और उनके आप फ्रेंड भी बन सकते हो। तो यार सबसे पहले मैं आपको ये बता देता हूँ कि लेवल बढ़ाने के लिए सबसे ज़्यादा जरूरी चीज़ क्या होती है। तो देखो लेवल बढ़ाने के लिए ना जो सबसे ज़्यादा जरूरी चीज़ होती है ना वो है एक्सपीरियंस। तो यहाँ पे आप अपने प्रोफाइल में चेक कर सकते हो, यहाँ पे आपका लेवल लिखा होता है ना, वहाँ पे आपको अपना एक्सपीरियंस मिल जाएगा। तो ये एक्सपीरियंस ना आपको मिलता है मैचेस खेलने से। एंड शायद इसी वजह से अगर आपका लेवल ज़्यादा होता है ना तो लोग आपको एक्सपीरियंस प्लेयर मानते हैं। तो यार यहाँ पे देखो मैंने आपको बता दिया है कि आपको लेवल बढ़ाने के लिए ना एक्सपीरियंस की जरूरत पड़ती है और वो एक्सपीरियंस आपको मैचेस खेलने से मिलते हैं। तो यार अब बात आती है कि आपको किस टाइप का मैच खेलना है जिससे कि ना आपको मैक्सिमम एक्सपीरियंस मिले। और देखो अगर आप जल्दी से जल्दी अपना लेवल बढ़ाना चाहते हो ना तो वहाँ पे आपको खेलना है फुल मैप वाला रैंक मोड, क्योंकि आपको वहीं पे सबसे ज्यादा एक्सपीरियंस मिलता है अगर आप वहाँ पे पूरे लास्ट सर्कल तक अच्छी तरह से सर्वाइव कर लेते हो। एंड वहीं अगर आप दूसरा मोड खेलते हो ना जैसे कि क्लासिक हो गया या फिर सी एस रैंक हो गया, तो वहाँ पे आपको कम ई एक्सपी मिलता है, यानी कि कम एक्सपीरियंस मिलता है। तो यहाँ पर ना आपको सिर्फ रैंक मोड खेलना है। एंड देखो भाई अगर आपको मेरे ऊपर विश्वास नहीं है ना तो आप खुद ही चेकआउट कर लेना यार, आपको एक सी एस रैंक के बुया के बाद कितना ई एक्सपी मिलता है और आपको एक रैंक मैच के बुया के बाद कितना ई एक्सपी मिलता है, तो इसमें आपको बहुत ज्यादा डिफरेंस नजर आएगा। एंड देखो अगर आपको फिर भी विश्वास नहीं हो रहा है ना तो आप लगातार एक सप्ताह तक ना सिर्फ अपना रैंक मैच ही खेलना, तो आप नोटिस करोगे यार कि आपका लेवल ना बहुत जल्दी बढ़ रहा होगा। अभी देखो यार बहुत लोग ना ये सोच रहे होंगे कि ये बंदा क्या बोल रहा है, आइस कोल्ड भी देखो रोज रैंक मैच खेलता है और मैं भी रोज रैंक मैच खेलता हूँ, तो मेरा लेवल क्यों नहीं बढ़ता और उसका लेवल इतना जल्दी क्यों बढ़ जाता है। तो भाई वो लोग जब कोई भी रैंक मैच खेलते हैं ना तो वो हर एक मैच को पूरे लास्ट तक ले जाते हैं और अच्छी तरह से सर्वाइव करते हैं, जिससे कि ना उनको हर एक मैच के बाद मैक्सिमम से मैक्सिमम एक्सपी मिलता है और उनका लेवल बहुत जल्दी इंक्रीज हो जाता है। एंड वहीं देखो जो नॉर्मल बंदा होता है ना वो उसका हो सकता है पहले मैच में अच्छी तरह से प्लस लगाओ लेकिन दूसरे मैच में माइनस लग रहा होगा, क्योंकि वो बंदा अच्छी तरह से सर्वाइव नहीं कर रहा है। इसलिए ना आपको पूरे अच्छी तरह से सर्वाइव करना और मैच को ना पूरे लास्ट सर्कल तक ले जाना, जिससे कि ना आपको मैक्सिमम ईएक्सपी मिले और आपका लेवल बहुत जल्दी बढ़ने लगे। तो देखो अगर आप अच्छी तरह से लेवल बढ़ाना चाहते हो तो आप आराम से रैंक पुश कर सकते हो। तो यहाँ पे आप मेरे रैंक पुश की वीडियो देख सकते हो, वहाँ पे आप उस तरह से नॉर्मल रैंक पुश करके आराम से इजीली अपने लेवल को इंक्रीज कर सकते हो। और यहाँ पे ना आपका दो दो फायदा हो जाएगा, एक तो आपका रैंक पुश भी हो जाएगा और आपका लेवल भी बहुत जल्दी बढ़ जाएगा। जैसे आप यहाँ देखो यार मैंने इस मैच को बुया निकाला है तो यहाँ पे मेरा रैंक भी पुश हो चुका है और यहाँ पे मुझे 742 का ईएक्सपी भी मिल चुका है। एंड वहीं देखो यार अगर आपको सिर्फ लेवल बढ़ाना है ना, आपको यहाँ पे रैंक मैच से कोई भी मतलब नहीं रखना है, केडी से कोई भी मतलब नहीं रखना है, तो यहाँ पे आपको मैच ऑन करना है और आपको यहाँ पे पानी में उतर जाना है और पानी में आराम से सर्वाइव करना है। और देखो यार वो मैच ना आपको बोरिंग लग सकता है, इसलिए ना आपको वहाँ पे उस मैच को बैकग्राउंड में रख देना है और वहाँ पर आप और भी कोई काम कर सकते हो, जैसे अपने क्लासेस देख सकते हो, जिससे कि ना आपका टाइम भी सेव हो जाएगा। और अभी एग्जाम का टाइम चल रहा है ना, तो यहाँ पे आपका लेवल भी पुश हो जाएगा। एंड पाँच छह मिनट के बाद ना आप फिर से गेम में वापस आ जाना। एंड अगर आप इस तरह से लेवल बढ़ाना चाहते हो ना पानी में रह के, तो देखो यार जब भी आप मैच खेलते हो ना तो उस टाइम पे ना आपको एक्टिव कैरेक्टर के तौर पे रखना है के को, क्योंकि देखो अगर आपके पास के कैरेक्टर होगा ना तो आप आराम से सेकंड जोन के बाहर भी अच्छी तरह से सर्वाइव कर सकते हो। और यहाँ पे अगर आपको मैच को ज्यादा आगे बढ़ाना है तो आप यहाँ पे आराम से लूट कर सकते हो। और अगर आप जोन के बाहर मर भी जाओगे ना तो आपका आराम से 200 से 300 EXP मिल जाएगा। तो उस तरीके से ना आप आराम से लेवल को बढ़ा सकते हो और आपका टाइम भी वेस्ट नहीं होगा उसमें। और जो आइसकोल्ड एफएफ है ना इंडिया का हाईएस्ट लेवल प्लेयर, वो इसी मेथड को यूज करता है। भाई लोग अभी देखो इस मैच में ना मेरे को 708 का एक्सपीरियंस मिला है और वहीं दूसरे मैच में ना मेरे को 545 का एक्सपीरियंस मिला है। तो ये डिफरेंस क्यों है जबकि मैंने दोनों मैच में पूरे एंड तक सर्वाइव किया है। तो देखो यार आप सोच रहे हो ना कि एक मैच में मैंने फर्स्ट पोजीशन लाया और दूसरे मैच में सेकंड पोजीशन, तो वो इसका रीजन नहीं है, इसका रीजन है EXP कार्ड। तो देखो यार मैं आपको बता देता हूँ कि ये EXP कार्ड क्या होता है और इसका एडवांटेज क्या है। तो देखो यार अगर आपके पास ये एक्सपीरियंस कार्ड होता है ना तो आपको जितना भी EXP मिलता है ना मैच के बाद, अगर आपके पास 50% का EXP है तो आपको वहाँ पे 50% और भी ज्यादा मिलेगा। और वहीं अगर आपके पास 100% का EXP कार्ड है ना तो वहाँ पे आपको 100% ज्यादा EXP मिलेगा। तो यहाँ पे देखो पहले मैच में ना मेरे पास 100% का EXP था और वहीं दूसरे मैच में मेरे पास 50% का EXP था। तो इसीलिए ना मेरे को एक मैच में ज्यादा और एक मैच में कम एक्सपीरियंस मिला। तो यार अब मैं आपको ये बताता हूँ कि आपको ये एक्सपीरियंस कार्ड कहाँ पे मिलेगा। तो देखो यार अगर आप गिल्ड में हो ना तो वहाँ पे आपको हर ट्यूसडे को एक एक्सपीरियंस कार्ड मिलता है सिक्स डेज के लिए, तो वहाँ से आप इसे क्लेम कर सकते हो। या फिर अगर आप रैंक पुश करते हो ना तो वहाँ पे आपको रिवार्ड के तौर पर ये एक्सपीरियंस कार्ड आपको मिलता है। एंड वहीं देखो अगर आप एलाइट पास लेते हो ना तो वहाँ पे भी आपको ये एक्सपीरियंस कार्ड मिलता है सेवन डेज के लिए, तो वहाँ पे आपको डायमंड की जरूरत पड़ सकती है। एंड देखो अगर आप टॉपअप करते हो ना तो आपको स्टोर में भी हंड्रेड परसेंट का एक्सपीरियंस कार्ड मिल जाता है सेवन डेज के लिए। तो यार मैंने यहाँ पे आपको सारी चीजें बता दी है कि आपको जल्दी से लेवल बढ़ाने के लिए क्या क्या करना है। और देखो लास्ट में मैं आपको ये एक और चीज बताना चाहूंगा कि जब भी आप देखो गेम में लॉग इन करते हो ना तो आपको कोई ना कोई बंदा ग्रुप में बुला ही लेता है और वहाँ पे वो आपसे बात करने लगता है या फिर आप उनसे बात करने लगते हैं। तो देखो यार ये आपको बिल्कुल भी नहीं करना है, इससे ना आपका टाइम भी वेस्ट होता है और अभी आप लेवल भी नहीं बढ़ा पाओगे क्योंकि आप वहाँ पे मैच ही नहीं खेल पाओगे। तो इसलिए ना आपको ग्रुप में बिल्कुल भी टाइम वेस्ट नहीं करना है। अगर आपको उस बंदे से बात ही करना है ना तो आपको उससे मैच में बात करना है, जिससे कि आपका फालतू का टाइम वेस्ट ना हो। तो यार आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको काफी पसंद आएगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इसे एक लाइक जरूर कर देना। एंड देखो अगर आप हमारे चैनल पर नए होते तो इसे सब्सक्राइब भी कर लेना। और अगर आप मेरे से कुछ पूछना चाहते हो ना तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे डीएम कर सकते हो और वहाँ पे आप मुझे फॉलो भी कर लेना। तो तब तक के लिए बाय बाय, मिलते हैं एक और वीडियो में।